भूने हुए लहसून में भरपूर मात्रा में पोशक कत्व और प्रोडेक्टिव कंपाउन मौजुद होते हैं जो तरह तरह की बिमारियों से लड़ने में हमारी मरत करते हैं इसमें और शद्य गुर्ण होने कारण इसका इस्तमाल कई प्रकार की बिमारियों में भी किया जाता है लहसून के बिना अधोरी नहीं समझाती यह खाने में स्वात को बढ़ा देती है बहुत कम ही ऐसे लोग हैं जिनें लहसून खाना पसंद होगा लहसून मल को मुलायम करता है और आसानी से आपकी आँटों से बाहर निकले में मयद करता है इसमें मौझूद एंटी इंफ्लामेंशन गुर्ड पेट की सूजन को भी कम करते हैं रोजाना सुबह उटकर दो लहसून खाने की अगर आप आदर डाल लेते हैं तो इससे आपको बहुत फाइदा होगा लहसून खाने के बाद एक गिलास गुनगुना पानी आप पी ले लहसून हमारे लीवर को भी सुस्त बनाए रखने में हमारी मयद करता है लहसून में कई ऐसे गुण होते हैं जो लीवर साफ करने में व्यक्ति की मयद करते हैं यदि कोई भुना हुआ लहसून खाता है दोस्तों उसे बहुत फाइदे होते हैं दोस्तों शरीर को सबसे ज़्यादा फाइदा कच्चा और भुना हुआ लहसून खाने से मिलता है। भुने हुए लहसून में कार्वो हाइडरेट फाइवर इत्यादी तत्वों भरपूर मातरा में होते हैं जो शरीर को रोगों से बचाने में मत करते हैं। और आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे भुने हुए लहसून खाने के कुछ खास शमतकारिव फाइदे। दोस्तों विशेश्यग्यों की सला अनुसार को दूर करने के लिए आप भुना हुआ लहसून खा सकते हैं। इसमें एंटी इंफ्लामेंटरी घुण पाये जाते हैं जो की गले में आई सूजन को कम करते हैं। यदि आपके गले में भी सूजन हैं तो एक बार भुना हुआ लहसून जरूर खाएं। दोस्तों इससे आपको बहुत फाइदा मिलेगा। जिनको ब्लड प्रेशर की समस्या होती है। उन लोगों के लिए भुना हुआ लहसून बहुती फाइदेमन होता है। यदि आपका ब्लड प्रेशर अकसर हाई रहता है तो आप भुने हुए लहसून का सेवन कर सकते हैं। भुना लहसून आपके बड़े हुए ब्लड प्रेशर को निहंत्रित रखता है। यदि आपके शरीर का इम्मुनिटी सिस्टम यानि की रोग प्रतिरोदक श्रमता कमजोर है तो भुने हुए लहसून का सेवन तुरंद शुरू कर दे। इसका सेवन बोड़ी का इम्मुन सिस्टम स्ट्रॉंग बनाकर बिमारियों से लड़ने में आपकी मदद करता है। भुना हुआ लहसून खाने से बोड़ी में केलेस्ट्रॉल का लेवल भी कम रहता है। दोस्तों जान लिया ना आपने मुने हुए लहसून खाने के कुछ खास जबरतस वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर जरू करें धन्यवाद